हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे एक नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको किसी भी संख्या को संकेतन रूप में लिखना बताऊंगा, किस तरीके से लिखते हैं वो सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, इसे वैज्ञानिक संकेतन कह लीजिए या फिर मानक रूप कह लीजिए। ठीक है, किसी भी संख्या को मानक रूप में कैसे लिखा जाता है वो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, इसमें सबसे पहले देख लेते हैं कि इधर कोई भी संख्या हो, एक हो, दो, तीन हो, चार हो, और कितनी भी संख्या हो, ठीक है ना, एक अंक के बाद दशमलव लगेगा। ठीक है ना, और यहाँ पर सिर्फ एक ही संख्या है तो यहाँ पर दशमलव का कोई मतलब नहीं है। और याद रखना दोस्तों, यहाँ पर कोई भी कोई भी दशमलव नहीं है, इसलिए हम लोग कहाँ से गिनना शुरू करेंगे, यहाँ से गिनना शुरू करेंगे, यानी कि सीधे हाथ से लिखना शुरू करेंगे, गिनना शुरू करेंगे। ठीक है, और अगर दशमलव लगा है तो कहाँ से, उल्टे हाथ की तरफ से गिनना शुरू करेंगे। ठीक है ना, ये दशमलव लगा है, उल्टे हाथ की तरफ से गिनना शुरू करेंगे, यहाँ पे सीधे हाथ की तरफ से लिखना शुरू करेंगे, क्योंकि इसमें दशमलव नहीं है, इसमें एक ही संख्या है तो इसमें दशमलव का मतलब नहीं है, यहाँ नहीं आएगा। और दूसरी चीज़, यहाँ पे अगर उल्टी तरफ अगर दशमलव लगा हुआ तो घात में जो संख्याएँ हैं वो क्या है, माइनस में जाएंगी, यहाँ पे उल्टी तरफ है माइनस में जाएगा। ठीक है, तो इसे हम लोग सीख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो संख्या है इसे हम लोग लिख लेते हैं, छः जीरो जीरो को नहीं लिखेंगे। ठीक है ना दोस्तों, जीरो जीरो को नहीं लिखेंगे, छः और दो, ठीक है, ये हम लोगों ने लिख ली। अब यहाँ से गिनना शुरू करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक आठ। ठीक है ना, यहाँ पे दशमलव लगेगा, यानी कि यहाँ पे एक अंक के बाद, मतलब यहाँ पे एक अंक होना चाहिए, इसके बाद दशमलव लगा होना चाहिए, ये संख्या और फिर दशमलव। ठीक है ना, इसमें कितनी भी संख्या क्यों ना जुड़ी हो इस तरफ। ठीक है, तो यहाँ पे आठ संख्याएं थी तो इसलिए गुणा का चिन्ह लगाएंगे, दस, दस की पावर आठ। ठीक है ना, इसलिए यहाँ पे प्लस का आठ है, ये दस की पावर आठ आ गया, दस की घात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, बस ये आपका वैज्ञानिक संकेतन के रूप में आ गया, मानक रूप में लिख गया। ठीक है, इसे हम लोग सीख लेते हैं। ये दशमलव लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ से गिनना शुरू करेंगे, यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, यानी कि पाँच बार आएगा, यानी कि हम लोग सबसे पहले संख्या लिख लेते हैं आठ। ठीक है ना, आठ संख्या है तो एक ही संख्या है, तो यहाँ पे दशमलव कहाँ लगेगा, कहीं नहीं लगेगा, तो यहाँ पे गुणा लगाएंगे। ठीक है, और दस की पावर कितने थे, एक दो तीन चार पाँच, तो दस की पावर माइनस के पाँच हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि उल्टी तरफ से आ रहा है तो माइनस लगेगा। अब यहाँ पे भी उल्टी तरफ से आ, आ गया तो फिर यहाँ पे भी दस की पावर करके माइनस में आएगा, कितना आ जाएगा, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है ना, यहाँ पे भी माइनस के पाँच आएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, जैसे वो संख्या हम लोगों ने लिखी है, इस एक अंक के बाद हम लोग दशमलव लगा देंगे, यानी कि दशमलव यहाँ लगेगा। ठीक है ना, चार के बाद, यानी कि एक संख्या यहाँ होनी चाहिए पहले नंबर पे, उल्टे हाथ पे एक संख्या होनी चाहिए और फिर दशमलव लगेगा। ठीक है ना, फिर कितनी भी संख्या क्यों ना हो यहाँ पे, यहाँ पे ये तो बहुत ही सरल है, सिक्स लिख लेते हैं इंटू टेन की पावर थ्री, इसे हम लोग गुणा करेंगे, इसे हम लोग गुणा करेंगे ना तब भी छः हज़ार आ जाएगा। ठीक है ना, इसी तरीके से हम लोग वैज्ञानिक संकेतन के रूप में लिखते हैं। ठीक है दोस्तों, जिसे हम लोग मानक रूप भी कह सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।